नमस्कार, 4 Sides TV में मैं आशुतोष आपका स्वागत करता हूं। इन दिनों सचिन पायलट खासे सुर्खियों में चल रहे हैं। वजह है दानिश अबरार के साथ दिखना। यही नहीं, khachariyawas के घर भी सचिन पायलट पहुंचे। पहले दानिश अबरार के साथ मंच साझा और फिर pratap singh khachariyawas की मां को देखने पहुंचे। राजस्थान के सियासी गलियारों में सचिन पायलट का राजनीतिक स्टैंड सुर्खियों का विषय बना हुआ है। वजह है सचिन पायलट के साथ अबरार और pratap singh khachariyawas के बीच की पूर्व की अदावत। 2020 में रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की वजह से पायलट के साथ अबरार और khachariyawas के बीच की दूरियां काफी बढ़ गई थी। इसका असर इन नेताओं के राजनीतिक करियर पर भी देखने को मिला, लेकिन पायलट का इनके साथ आना चर्चा का विषय बना हुआ है। अबरार और khachariyawas चुनाव हार गए तो पायलट राजस्थान की सियासत से दूर हो गए, लेकिन अब जिस तरह से पायलट इन नेताओं के साथ घुल मिल रहे हैं, उससे ये चर्चा शुरू हो गई है कि आखिर पायलट अपने पुराने करीबियों के साथ फिर से मेल मिलाप क्यों बढ़ा रहे हैं। सोमवार को सवाई माधोपुर के बौली में राजेश पायलट के प्रतिमा स्थापना कार्यक्रम में पूर्व विधायक दानिश अबरार भी आए। अबरार को जब बोलने का मौका मिला तो उन्होंने सबसे पहले सचिन पायलट से नाराजगी खत्म करने की बात कही। अबरार इसके बाद मंच से पायलट जिंदाबाद के नारे लगाने लगे।
राजस्थान में एक वक्त में अबरार को पायलट का करीबी नेता माना जाता था, लेकिन 2020 के रिजॉर्ट पॉलिटिक्स के बाद दोनों के बीच दूरी आ गई। पायलट समर्थकों का आरोप है कि जब सचिन ने मुद्दों को लेकर गहलोत सरकार की घेराबंदी की तो अबरार पलटी मार गए। अबरार इसके बाद पायलट कैंप से बाहर हो गए। 2023 के विधानसभा चुनाव में अबरार को सवाई माधोपुर से टिकट तो जरूर मिला, लेकिन पायलट ने उनके समर्थन में कोई रैली नहीं की। अबरार पायलट से सभा कराने के लिए दिल्ली से लेकर जयपुर तक घूमते रह गए। इन दूरियों का असर अबरार के चुनावी परिणाम पर भी दिखा। अबरार सवाई माधोपुर सीट पर बुरी तरह हार, वो भी तब जब ये सीट गुर्जर और मुस्लिम बाहुल्य है। हार के बाद से ही अबरार राजनीतिक नेपथ्य में चल रहे थे। sachin pilot सोमवार शाम को अस्पताल में भर्ती पूर्व मंत्री pratap singh khachariyawas की मां को देखने पहुंचे। khachariyawas ने इसको लेकर सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी शेयर किया है। 2020 से पहले khachariyawas की गिनती पायलट के भरोसेमंद नेता के रूप में होती थी। 2018 में जब राजस्थान में सरकार आई तो khachariyawas को पायलट कोटे से ही मंत्री बनाया गया था। उन्हें पावरफुल परिवहन विभाग की कमान दी गई थी, लेकिन 2020 में रिजॉर्ट पॉलिटिक्स के बाद khachariyawas और पायलट में दूरी बढ़ गई। पायलट वर्तमान में कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव हैं और उनके पास छत्तीसगढ़ का प्रभार है, लेकिन वो कई बार राजस्थान की ही राजनीति करने की बात कर चुके हैं। कहा जा रहा है कि पायलट की नजर प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी पर है, लेकिन डोटासरा उनके लिए चुनौती बने हुए हैं।
राजस्थान में अब तक खुले तौर पर कांग्रेस के भीतर दो ही गुट थे, एक अशोक गहलोत का और दूसरा सचिन पायलट का। लेकिन लोकसभा चुनाव के बाद प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा मजबूत हुए हैं। आने वाले वक्त में अगर वो कुर्सी पर और जम गए तो उन्हें साइड करना आसान नहीं होगा। खबरों में रहना है अपडेट तो देखते रहिए 4 sides TV.